hello everyone, मैं हूं Pradeep और आज मैं आपको batane wala hun कि आप अपने mobile ke keyboard में कोई भी photo kaise laga sakte hain। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल इंडिक keyboard एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमने अपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। यहाँ पर गूगल इंडिक keyboard को हमने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है। तो चलिए वापस आएंगे। वापस आने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। लेकिन इस एप्लीकेशन को ओपन करने से पहले मैं keyboard का background दिखाना चाहता हूँ। इसके लिए मैसेज इनबॉक्स को ओपन करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जो keyboard का background है वो बिल्कुल सिंपल है। तो चलिए बैक आएंगे। बैक आने के बाद गूगल इंडिक keyboard एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। यहाँ पर हमने ओपन कर लिया है। स्टेप वन लिखा हुआ आया है और यहाँ पर नीचे इनेबल इन सेटिंग्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गूगल इंडिक keyboard, यहाँ इसको ऑन कर लेंगे। इसको ऑन करने के बाद ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद स्टेप टू है, यहाँ पर नीचे सेलेक्ट इनपुट मेथड है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद सेकंड वाला option English and Indic language, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद keyboard पर क्लिक करेंगे। keyboard पर क्लिक करने के बाद थीम्स पर क्लिक करेंगे। थीम्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ कलर हमारे सामने शो हो रहे हैं। यदि आप अपने keyboard के background में कोई कलर चूज करना चाहते हैं, कोई कलर को लगाना चाहते हैं तो यहाँ से सेलेक्ट करके लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें कोई भी कलर नहीं चाहिए तो हम माई image पर क्लिक करेंगे। माई image पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। गैलरी पर क्लिक करेंगे। गैलरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम एक photo को सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ से हम एक photo को सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद एडजस्ट ब्राइटनेस, यहाँ पर हम ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद डन पर क्लिक करेंगे। डन पर क्लिक करने के बाद जो हमने photo लगाई है वो लग चुकी है। तो चलिए अब इसको देखते हैं अपने मैसेज इनबॉक्स में जाकर कि ये photo लगी है या नहीं लगी है। तो यहाँ पर देखिए जो हमने photo लगाई है वो सक्सेसफुली लग चुकी है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन के दो बहुत बड़े फ़ायदे हैं। सबसे पहला ये है कि आप अपने background में, keyboard के background में कोई भी photo या कोई भी आप कलर यहाँ पर लगा सकते हैं। और दूसरा फ़ायदा ये है कि आप यहाँ पर इसको हिंदी में टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर ए लिखा हुआ है, अगर आप ए पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी वर्ड हिंदी में आ चुके हैं। और यहाँ पर ए बी सी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंग्लिश के वर्ड आ चुके हैं, आप इंग्लिश में टाइप कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये video आपको पसंद आई होगी। video पसंद आई हो तो video को लाइक कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी हम कोई video डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। video देखने के लिए धन्यवाद।